तो दोस्तों, तेलंगाना पुलिस ने गूगल के लिए एक लिस्ट भेजी है और एक सौ अट्ठावन लोन एप्स की लिस्ट है वो। तो एक सौ अट्ठावन लोन एप्स को बैन कराने की मांग की है तेलंगाना पुलिस ने गूगल से। और देखते हैं गूगल इस पर क्या अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, क्योंकि गूगल ने कोई भी प्रतिक्रिया अभी तक नहीं दी है। और इसके अलावा आपको बताता हूं कि अगर आपने Fake Contact List बना के लोन लिया है तो आपके साथ क्या हो सकता है, ये भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और आपको इन सब से कैसे बचना है, आपके डॉक्यूमेंट का मिसयूज ना हो तो आप कैसे बच सकते हैं, ये भी आप इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। और जितने भी एजेंट्स आपके पास कॉल कर रहे हैं, आपको परेशान कर रहे हैं कॉल करके, अभी भी कंटिन्यू कॉल कर रहे हैं, बहुत सारे एजेंट हैं जो कि लिंक भेज रहे हैं आपके पास और वो कह रहे हैं कि हमें इस लिंक पर पेमेंट कर दो और हमारा पेमेंट हम तक अपडेट हो जाएगा और फिर हम आपको कॉल करके परेशान नहीं करेंगे। तो क्या है पूरी कहानी बताता हूँ वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा और उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो दोस्तों, कहानी कुछ ये है कि बहुत सारे जो लोन एप्स हैं, यानी एक सौ अट्ठावन लोन एप्स की लिस्ट और भेजी है तेलंगाना पुलिस ने गूगल के पास। अब गूगल ने इस पर अभी तक कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी है। और इसके अलावा जो ईडी हैं, ईडी जो प्रवर्तन निदेशालय जिसको बोलते हैं, तो ईडी की तरफ से भी जो ईडी के अधिकारी हैं उन्होंने भी जो भी सबूत हैं या जो भी जो इसमें काम किया है पुलिस ने, वो सब जानकारी पुलिस से जुटा रहे हैं ईडी के अधिकारी। और ईडी बता दूं कि एक बहुत ही बड़ा डिपार्टमेंट होता है गवर्नमेंट का। तो मैं पूरी खबर भी आपको दिखा देता हूं, आप खबर देख लीजिए।
तो दोस्तों ये खबर है नवभारत टाइम्स की और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से जाके भी इस खबर को पढ़ सकते हैं। तो यहाँ लिखा है, वसूली के लिए प्रताड़ित और धोखाधड़ी का मामला, तेलंगाना पुलिस ने गूगल से की एक सौ अट्ठावन लोन ऐप को ब्लॉक करने की अपील। तो यहाँ लिखा है, फर्जी ऐप्स के जरिए लोन देने के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने के कई मामले सामने आए हैं। तत्काल कर्ज उपलब्ध कराने और समय पर अदायगी न करने पर वसूली के लिए पीड़ित करने वाली कंपनियों पर लगाम की तैयारी हो रही है। तेलंगाना पुलिस ने गूगल से प्ले स्टोर पर उपलब्ध ऐसे एक सौ अट्ठावन लोन एप्स को ब्लॉक करने की अपील की है। हैदराबाद हैदराबाद में फर्जी ऐप्स के जरिए लोन देने के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने के कई मामले सामने आए हैं। और अभी नीचे आ जाता हूँ मैं खबर की तरफ। हाल ही में लोन देने के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने वाले एक गैंग का पर्दाफाश किया, जिसमें एक चीनी नागरिक समेत चार लोगों को गिरफ्तार किया गया। चीनी नागरिक की भूमिका सामने आने के बाद प्रवर्तन निदेशालय ईडी ईडी जो डिपार्टमेंट होता है उसको हिंदी में बोलते हैं प्रवर्तन निदेशालय, तो ये अधिकारियों ने तेलंगाना पुलिस से जानकारी जुटाने का काम शुरू कर दिया है। यानी जो प्रवर्तन निदेशालय है इसके जो अधिकारी हैं जो कि ये सारे मामले देखते हैं, और इन्होंने भी तेलंगाना पुलिस से जांच जुटाने का काम शुरू कर दिया है। मतलब जो भी उनसे जानकारी है वो जो ईडी है वो अपने पास इंफॉर्मेशन इकट्ठी करेंगे और उसके बाद वो भी कार्रवाई करेंगे। तो यहाँ लिखा है, तत्काल लोन ऐप ऑपरेट करने वाले चौदह लोगों की गिरफ्तारी के बाद हैदराबाद पुलिस ने बयालीस फाइनेंसिंग ऐप को हटाने की याचिका दी है। ऐसे ही साइबराबाद पुलिस की तरफ से 116 ऐप्स की लिस्ट भेजी गई है। हैदराबाद पुलिस के ज्वाइंट कमिश्नर अविनाश मोहंती ने कहा कि वे इस संबंध में गूगल की तरफ से प्रतिक्रिया का इंतजार कर रहे हैं। गौरतलब है कि इन एक सौ अट्ठावन ऐप्स की भूमिका उस समय प्रकाश में आई जब इनके प्रतिनिधियों की तरफ से लगातार प्रताड़ित किए जाने के बाद लोगों ने शिकायत दर्ज कराई थी। अभी तक तीन लोग आत्महत्या भी कर चुके हैं क्योंकि कंपनियों की तरफ से कलेक्शन एजेंट उनके परिचितों से लोन डिफ़ॉल्ट करने की जानकारी देते थे। तो ये एक खबर थी और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाकर चेक कर लीजिएगा।
तो देखा आप लोगों ने कि कैसे अब तो खबर में भी और न्यूज़ में भी, न्यूज़ वाले भी एक्टिव हो चुके हैं और बहुत सारी न्यूज़ एजेंसियाँ एक्टिव हो गई हैं और पुलिस भी पूरी तरह से एक्टिव है। तो और काफ़ी ज़्यादा सरकारी जो डिपार्टमेंट हैं वो भी एक्टिव हो रहे हैं धीरे धीरे करके, क्योंकि आरबीआई ने पहले ही नोटिफिकेशन दे दिया इनके ख़िलाफ़। और जो प्रवर्तन निदेशालय है, ईडी है, उनके अधिकारियों ने भी पुलिस से जानकारी जुटाई है, ठीक है। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अगर आप Fake Contact List बना के लोन लेते हैं तो क्या हो सकता है आपके साथ। तो ये भी मैं आपको एक न्यूज़ दिखा देता हूँ, तो शायद आपके समझ में आ जाए कि ऐसा करने से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है।
आपको ये खबर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होगी और बहुत सारे लोग जो फेक लोन कांटेक्ट लिस्ट बना के लोन लेते थे उनके लिए ये खबर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ लिखा है, दैनिक भास्कर की खबर है, न्यूज़ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ से जाकर भी इसको चेक कर सकते हैं। तो जो खबर का हेडिंग है वहाँ लिखा है कि लोन के साथ बदनामी भी, ऐप पर लोन ले तेरह लोग फंसे, लोन देने वाले आपके आधार से उठा रहे लोन। अब आप पूरा पढ़िएगा, भुगतान नहीं करो तो फ्रेंड सर्किल में फ्रॉड प्रचारित कर देते हैं, ये तो हम सभी लोग जानते हैं। ऐप पर लोन बांटने वाले लोगों को बदनाम कर रहे हैं, कई लोगों को तो इतना परेशान कर रहे हैं कि वे आत्महत्या जैसे घातक कदम उठाने के बारे में सोचने लगे हैं। साइबर क्राइम पुलिस व एक्सपर्ट के पास अब तक ऐसे तेरह मामले आ चुके हैं। ठग ओरिजिनल आधार कार्ड और पैन कार्ड लेकर लोन देते हैं। लोन देते समय रकम का ट्वेंटी परसेंट पहले ही काट लेते हैं, उसके बाद उस पर फोर्टी परसेंट से लेकर सिक्सटी परसेंट तक ब्याज देने का दबाव बनाते हैं। एक दिन भी ब्याज नहीं दिया तो रोज़ का ढाई सौ तीन सौ रुपये पेनल्टी लगाते हैं। ऐसे ही एक मामले में ब्याज नहीं देने पर शिकायतकर्ता के आधार कार्ड से ठगों ने दूसरे ऐप से बीस हज़ार रुपये का लोन ले लिया। अब दोनों ऐप वाले फ़ोन करके शिकायतकर्ता को परेशान कर रहे हैं। ऐसे आरोपियों की धरपकड़ करने में अभी तक पुलिस सफल नहीं हो पाई है। मेरे आधार कार्ड से ठग ने दूसरे ऐप से बीस हज़ार लोन लिया। मनी बैंक ऐप से लोन लेने वाले सचिन ने बताया, मुझे पैसे की ज़रूरत थी। मनी बैंक ऐप का ऑनलाइन विज्ञापन देखा। मैंने ऐप डाउनलोड करके एक माह के लिए बीस हज़ार रुपये लोन लिया, लेकिन मुझे पंद्रह हज़ार रुपये ही दिए। एक हफ्ते बाद ही लोन देने वालों के फ़ोन आने लगे। वो मुझसे कहते हैं कि लोन के पैसे चुका दो। बेरोज का तीन सौ रुपये ब्याज मांग रहे थे। ब्याज नहीं चुकाने पर हर दिन मन मुताबिक पेनल्टी लगा रहे थे। एक भी दिन ब्याज नहीं दिया तो रिश्तेदारों को फ़ोन करके और सोशल मीडिया पर बेइज्जती करने लगे। इस पर आ, मैंने कहा अब पैसे नहीं दूंगा। उन्होंने मेरे आधार और पैन से दूसरे ऐप से बीस हज़ार रुपये लोन ले लिया। अब उस ऐप वाले भी मुझे परेशान कर रहे हैं। मैंने साइबर क्राइम में शिकायत की है। रोज़ ढाई सौ तीन सौ रुपये तक की पेनल्टी लगा रहे हैं। आशीष सिंह ने बताया, माई बैंक ऐप से पाँच हज़ार रुपये का लोन लिया था। मैं एक निजी बैंक कंपनी में काम करता था। नौकरी छूट गई। लोन देने के पहले ही उन्होंने पंद्रह सौ रुपये काट लिए। इसके बाद उनके पास फ़ोन आने लगे। एक हफ्ते में पैसे नहीं दिए तो रोज़ का ढाई सौ तीन सौ रुपये पेनल्टी लगा रहे हैं। अब कह रहे हैं कि जो आ, कह रहे हैं कि करो नहीं तो बर्बाद कर देंगे। मैंने पुलिस से इसकी शिकायत की है। इतना परेशान किया कि खुदकुशी का निर्णय लिया। साइबर एक्सपर्ट स्नेहल बकीलना ने बताया कि उनके क्लाइंट को लोन चुकाने के लिए परेशान किया गया था। उसने पूरा पैसा चुका दिया, फिर भी आरोपी उससे पेनल्टी की रकम मांग रहे थे। नहीं देने पर उसके परिवार रिश्तेदारों को फ़ोन करके बदनाम कर रहे थे। परेशान होकर उसने आत्महत्या करने की सोच लिया था। हमने उसे समझाया, बाद में ठगों के नंबर ब्लॉक करवा दिए।
तो देखा आप लोगों ने, आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपने Fake Contact List बनाकर लोन लिया है। अब आप बचेंगे कैसे इनसे? आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि हमने लोन तो ले लिया Fake Contact List बनाकर, अब हम इनसे कैसे बचें? तो बचने का बहुत ही एक सिंपल तरीका है, सिंपल सा फंडा है। आपको कंप्लेंट रजिस्टर करानी है। जो भी लोन ऐप हैं इनके ख़िलाफ़ कंप्लेंट रजिस्टर कराइए और इनसे इन डिटेल मांगिए इनकी एनबीएफसी की। अगर डिटेल प्रोवाइड नहीं कराते हैं, बहुत ज़्यादा अगर आपसे चार्ज कर रहे हैं ब्याज, तो आपको आरबीआई के जो सचेत पोर्टल है वहाँ पर कंप्लेंट रजिस्टर करानी चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा आप पुलिस कंप्लेंट भी करा सकते हैं और कंप्लेंट की कॉपी अपने पास ज़रूर रखिएगा, जिससे कि भविष्य में अगर आपके किसी भी डॉक्यूमेंट का मिसयूज होता है तो आप वहाँ पर कहीं पर भी ज़रूरत आपको पड़ सकती है उन डॉक्यूमेंट्स की, तो आप वो दिखा सकें कि मैंने इसके संबंध में पहले ही कंप्लेंट रजिस्टर करा दी थी। तो अब बहुत सारे लोगों के मन में सवाल है कि बहुत सारे एजेंट कॉल कर रहे हैं अभी भी लगातार, और कब ये प्रताड़ना बंद होगी। तो बताना चाहूँगा कि अब जो कॉल्स हैं वो ऐसे नंबर से कॉल ज़्यादा आ रहे हैं जिन पर हम दोबारा से कॉल कनेक्ट नहीं कर सकते, जैसे एक्सटेंशन नंबर वगैरह ऐसा कुछ बोलते हैं। बहुत सारे इनके एजेंट कॉल कर रहे हैं, बहुत सारे एजेंट धमका रहे हैं, बहुत सारे एजेंट लिंक भेज रहे हैं। तो आपको बता दूं कि ऐसे किसी भी फर्जी लिंक पर पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। जो लोन एप्स पकड़ी गई हैं अब इन पर कार्रवाई हो रही है लगातार, और फिर से आपको कोई ना कोई गुड न्यूज़ जल्दी ही मिलने वाली है। तो वीडियो में बस इतना ही था, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने अभी भी मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, आप इसको फॉलो कीजिए। और फेसबुक पेज भी हमारा है और फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर सकते हैं, तो फेसबुक पेज को भी लाइक फॉलो कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।